हेलो स्टूडेंट्स, मैं गोविंद कुमार आप सबका अपने चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। डियर स्टूडेंट्स, आज की इस क्लास में हम वास्तविक संख्या क्या होती है और उनके दशमलव प्रचार के बारे में चर्चा करेंगे कि वास्तविक संख्याओं का दशमलव प्रचार क्या होता है, जिसमें हम सबसे पहले परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार की बात करेंगे और उसके बाद हम अपरिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार की बात करेंगे। ठीक है, तो आप सब जानते होंगे कि जो वास्तविक संख्या है, रियल नंबर्स, वो परिमेय और अपरिमेय संख्याओं से मिलकर बनी होती है। जो वास्तविक संख्या होती है वो परिमेय और अपरिमेय संख्याओं से मिलकर बनी होती है। और परिमेय संख्या किसे कहते हैं? तो वे संख्याएं जिन्हें हम p बटा q के रूप में लिख सकते हैं और शर्त यह है कि q का मान जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। तो ऐसी संख्याओं को हम परिमेय संख्या कहते हैं। संख्याओं के बारे में हमने बेसिक क्लास सबसे स्टार्ट में ही पढ़ी थी, तो अगर आपने वो क्लास नहीं देखी है तो वो क्लास जरूर देख ले ताकि संख्याओं से संबंधित संपूर्ण जानकारी आपको प्राप्त हो सके। दूसरी है अपरिमेय संख्या, यानी कि ऐसी संख्या जिन्हें हम p बटा q के रूप में नहीं लिख सकते, ऐसी संख्या को क्या कहते हैं? अपरिमेय संख्या कहते हैं। तो हम सबसे पहले परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार पढ़ते हैं। अब ये दशमलव प्रसार क्या होता है? दशमलव प्रसार का मतलब है कि जब हम किसी एक संख्या को दूसरी संख्या से विभाजित करते हैं तो दशमलव के बाद जो संख्या आती है उनका व्यवहार कैसा है, वही कहलाता है दशमलव प्रसार। जैसे हमने तीन बटा पाँच कर लिया, ठीक है, तो ये तो भाग भले पूरा पूरा चला जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स। अब दशमलव वाला ये बिंदु आ गया, दशमलव का चिन्ह। अब इसके बाद जो संख्या आ रही है इसके आगे उनका व्यवहार कैसा है, इसी को कहते हैं हम दशमलव प्रसार। ठीक है, तो सबसे हम पहले पहले पढ़ रहे हैं वो पढ़ रहे हैं परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार। देखें, परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार लिखा गया है, एक परिमेय संख्या का जो दशमलव प्रसार है वो या तो सांत होता है या फिर अनवसानी आवर्ती होता है। अब ये क्या होता है अभी हम समझेंगे कि एक परिमेय संख्या का जो दशमलव प्रसार है वो या तो कैसा होता है सांत, या फिर कैसा होता है अनवसानी आवर्ती। इन दो शब्दों को हमें समझना है कि सांत दशमलव क्या होता है और अनवसानी आवर्ती क्या होता है। इसका विपरीत हम कह सकते हैं कि वह संख्या जिसका दशमलव प्रसार सांत या फिर अनवसानी आवर्ती होता है एक परिमेय संख्या होती है। ठीक है, ऐसे ही भी हम कह सकते हैं। अब देखो, जब भी परिमेय संख्याओं को विभाजित किया जाता है, एक परिमेय संख्या जैसे सात बटा आठ, इसको विभाजित किया जा रहा है, सात के अंदर आठ का भाग दिया जा रहा है, तो इसकी दो स्थिति बन सकती है, या तो शेषफल शून्य आएगा यानी भाग पूरा पूरा जाएगा, या फिर शेषफल शून्य नहीं आएगा। ठीक है, यही स्थिति होती है ज़्यादातर कि जब हम एक संख्या को दूसरी संख्या से भाग देते हैं तो या तो शेषफल जीरो आता है या फिर शेषफल जीरो नहीं आता। तो देखिए पहली स्थिति क्या है कि शेषफल क्या हो जाता है शून्य।
जैसे यहाँ पर आपके सामने एक उदाहरण लिखा गया है कि सात के अंदर आठ का भाग दिया गया है और भाग कितनी बार जा रहा है, zero point eight seven five time. सात बटा आठ करने पर भाग कितनी बार जा रहा है, zero point eight seven five. अब यहाँ से हमें क्या पता चला कि सात के अंदर आठ का भाग पूरा पूरा जा रहा है, यानी शेषफल कितना आ रहा है लास्ट में जाके जीरो आ रहा है। ठीक इसी तरह हमने एक के अंदर दो का भाग दिया तो भागफल कितना आ रहा है, जीरो पॉइंट फाइव, यानी कि लास्ट में शेषफल कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है। इसी तरह चालीस बटा पाँच, तो लास्ट में भाग पूरा पूरा जा रहा है और शेषफल कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ कि इन तीनों स्थितियों में जब हम परिमेय संख्या को विभाजित कर रहे हैं तो हमें शेषफल कितना मिल रहा है, शून्य। मतलब कि जो विभाजन की प्रक्रिया है वो कहीं भी ना आगे जाके कैसे हो रही है, शांत हो रही है, यानी खत्म हो रही है। तो जब एक संख्या को किसी दूसरी संख्या से विभाजित किया जाता है और अगर शेषफल शून्य आ जाता है, कब, दशमलव के बाद आगे चलकर भाग पूरा पूरा जाता है और शेषफल कैसा आ जाता है, शून्य आ जाता है, तो फिर ऐसी संख्याओं का जो दशमलव प्रसार है उसे हम सांत दशमलव कहते हैं। क्या कहते हैं, सांत दशमलव कहते हैं। ये आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जब एक संख्या को दूसरी संख्या से विभाजित किया जाता है और दशमलव के बाद अगर उसका भाग पूरा पूरा जाता है और शेषफल लास्ट में क्या आता है, जीरो आता है, तो फिर हम ऐसी संख्याओं के जो दशमलव प्रसार है उसे हम सांत दशमलव प्रसार कहते हैं। कैसा कहते हैं, शांत, टर्मिनेटिंग। टर्मिनेटिंग का मतलब कहीं ना कहीं जाके वो खत्म हो रहा है, आगे चल नहीं रहा। ठीक है, उम्मीद करता हूँ ये पहली स्थिति आपको समझ में आई होगी। आपको सिंपल एक लाइन याद रखनी है कि जब किसी संख्या को किसी दूसरी संख्या से विभाजित किया जाता है, यानी भाग दिया जाता है, और अगर शेषफल लास्ट में जाके शून्य आता है तो ऐसी संख्याओं के दशमलव प्रसार को हम सांत दशमलव कहते हैं। ठीक है, चलिए दूसरा क्या है कि शेषफल कभी भी शून्य नहीं होता। कई बार ऐसा होता है कि जब हम एक संख्या, संख्या के अंतर्गत दूसरी संख्या का भाग देते हैं तो शेषफल कभी भी जीरो नहीं आता, वो आगे चलता ही रहता है, संख्या बार बार रिपीट होती रहती है। तो जब कभी भी शेषफल शून्य नहीं आता है और बार बार अगर समान संख्या की आवर्ती हो, ये ध्यान से सुन लें, बार बार कैसी, समान संख्या की आवर्ती हो, जैसे 10 के अंदर हमने 3 का भाग दे दिया, देखो तो बार बार 3.333 ऐसा चलता रहेगा, कभी भी इसकी समाप्ति नहीं होगी। लेकिन एक बात हमें देखने को मिली कि बार बार यहाँ पर समान संख्या 3 की आवर्ती हो रही है, अलग अलग संख्याओं की आवर्ती नहीं हो रही। ठीक है, इसी तरह दूसरा उदाहरण देखो, दूसरे उदाहरण में जब हमने 1 के अंदर 7 का भाग दिया तो हमें क्या देखना मिला कि बार बार 0.142857 इसकी आवर्ती हो रही है। देखो बार बार समान संख्याओं की क्या हो रही है, आवर्ती हो रही है, हो रही है यहाँ 7 तक बार बार क्या हो रही है, समान संख्याओं की आवर्ती हो रही है। मतलब स्थिति क्या है कि भागफल जीरो नहीं आ रहा, लेकिन सॉरी शेषफल जीरो नहीं आ रहा, लेकिन बार बार समान संख्या की आवर्ती होती है। तो फिर ऐसे प्रसार को हम अनवसानी आवर्ती कहते हैं। क्या कहते हैं, अनवसानी आवर्ती।
ठीक है, शेषफल जीरो नहीं है, लेकिन बार बार जो संख्या की आवर्ती हो रही है वो समान हो रही है, वो चाहे एक अंक भी हो सकता है या फिर एक से अधिक अंक भी हो सकते हैं। तो फिर ऐसी संख्याओं के दशमलव प्रसार को हम अनवसानी आवर्ती कहते हैं। ठीक है, देखो वही लिखा हुआ है कि जब भागफल में अंकों का एक पुनरावर्ती खंड प्राप्त होता है, अंकों का एक पुनरावर्ती खंड, जैसे पहले उदाहरण में क्या मिल रहा है 3.3 यानी तीन की आवर्ती हो रही है, दूसरे में किसकी आवर्ती हो रही है 0.142857 की आवर्ती हो रही है। और इसको आवर्ती को हम कैसे दर्शाते हैं, ऊपर बार से, ऊपर ऐसे बार एक लाइन, इससे पता चलेगा कि इस संख्या के बार बार क्या हो रही है, आवर्ती हो रही है। तो फिर ऐसी संख्याओं के दशमलव प्रसार को हम अनवसानी आवर्ती कहते हैं। ठीक है बच्चों, तो उम्मीद करता हूँ परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार आपको समझ में आया होगा कि परिमेय संख्याओं का जो दशमलव प्रसार है वो कैसा होता है। दो ही विकल्प होते हैं हमारे पास, या तो वो शांत होगा यानी शेषफल जीरो होगा, या फिर अनवसानी आवर्ती होगा यानी कि अशांत आवर्ती होगा। मतलब जब शेषफल जीरो नहीं होगा लेकिन बार बार समान संख्या की आवर्ती होगी। ठीक है बच्चों, चलिए उम्मीद करता हूँ ये बात आपको समझ में आई होगी। आगे हम पढ़ रहे हैं अपरिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार। अभी हमने परिमेय का पढ़ लिया, अब हम पढ़ेंगे अपरिमेय का। तो अपरिमेय संख्या किसे कहते हैं? हमने पढ़ा था कि ऐसी संख्या है जिन्हें हम p upon q यानी अंश और हर के रूप में नहीं लिख सकते, ऐसी संख्याओं को हम अपरिमेय संख्याओं के नाम से जानते हैं। तो देखें, एक अपरिमेय संख्या का जो दशमलव प्रसार है वो अनवसानी अनावर्ती होता है। कैसा होता है? अनवसानी अनावर्ती। ये थोड़ा सा अलग शब्द देखो, वहां पर लिखा हुआ था अनवसानी आवर्ती, यहां पर लिखा हुआ है अनवसानी अनावर्ती, ये ध्यान रखना है। इसका उल्टा भी हम कह सकते हैं कि विलोमतः वह संख्या जिसका दशमलव प्रसार अनवसानी अनावर्ती होता है अपरिमेय संख्या होती है। ठीक है, जैसे उदाहरण की बात करें, देखें अंडरवुड दो। अब अंडरवुड दो का मान देखो कितना होता है, one point four one four two one three five six. मतलब कि बार बार देखो दशमलव के बाद अलग अलग संख्याओं की क्या हो रही है, अलग अलग अंकों की आवर्ती हो रही है, अलग अलग अंकों की आवर्ती, समान अंकों की आवर्ती नहीं हो रही। अगर समान अंकों की आवर्ती होती तो वो किसमें शामिल होती, परिमेय में। तो यहाँ पर क्या है, अलग अलग अंकों की आवर्ती हो रही है। ठीक है, इस कारण इसको क्या कहेंगे, अनवसानी अनावर्ती। ठीक इसी तरह पाई का मान, पाई का मान साधारण हम क्या लिखते हैं, बाईस बटा सात या थ्री पॉइंट वन फोर, लेकिन ये एग्जैक्ट नहीं है, ये उसके सन्निकट मान है, क्योंकि जब बाईस के अंदर सात का भाग दिया जाता है तो कुछ इस तरह संख्याओं की आवर्ती हो रही है। देखो बार बार अलग अलग संख्याओं की आवर्ती हो रही है, हमेशा एक जैसी संख्याओं की आवर्ती भी नहीं होती और शेषफल जीरो भी नहीं आता। अतः इस प्रकार के दशमलव प्रसार को हम अनवसानी अनावर्ती कहते हैं। और ये किसकी पहचान है? अपरिमेय संख्याओं की। तो आपको जब कभी भी किसी संख्या का दशमलव प्रसार अनवसानी अनावर्ती मिल जाए, यानी दशमलव के बाद अलग अलग संख्याओं की आवर्ती होता दिखाई दे, तो वो संख्या अपरिमेय संख्या कहलाती है। ठीक है बच्चों, तो उम्मीद करता हूँ ये बात आपको अच्छे से समझ में आई होगी। तो आज की क्लास में हमने परिमेय संख्याओं और अपरिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार की बात की है कि परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार सांत दशमलव और असांत दशमलव होता है, जबकि अपरिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार अनवसानी अनावर्ती होता है। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।